हेलो दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है। इस वीडियो में हम लोग STARTUP की बात करेंगे। STARTUP होता क्या है, STARTUP की डार्क साइड क्या है, किसको कुछ नया STARTUP करना चाहिए, BUSINESS करना चाहिए, कुछ you know, थोड़ा लीक से हट के करना चाहिए, जॉब करने में क्या आसानी है या क्या डिफिकल्टी है, BUSINESS में क्या मुश्किल है और क्या आसानी है और लाइफ उसके बाद कैसी होती है, STARTUP और BUSINESS और you know दुकान और you know अपना एक ट्रेडिशनल BUSINESS में क्या डिफरेंस है, फाउंडर कौन होता है, को फाउंडर कौन होता है, एक्विजिशन क्या होता है, you know Bootstrapping क्या होती है, Angle Investor क्या होते हैं, उसके बाद सीरीज ऑफ Investment क्या होता है, इन सब पे हम लोग आज थोड़ा बहुत बात करने वाले हैं। बहुत डिटेल वीडियो, बहुत टेक्निकल वीडियो तो आज शायद मेरा मूड नहीं है बनाने का, हालाँकि मैं ये स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं बना रहा हूँ, तो जो जितनी नॉलेज है उसी को मैं समराइज करने की कोशिश करूँगा। बट येस, आपको मजा आएगा। और अगर आप यंग जनरेशन वाले लोग हैं, कॉलेज पास आउट हैं या पहले दूसरे जॉब में हैं, उसके बाद अपना STARTUP करना चाह रहे हैं, तो आपको जरूर एक थोड़ा सा स्पार्क देगा। सो आई होप, अ, आप पूरा वीडियो आखिरी तक देखेंगे और उस पर आप कमेंट भी करेंगे, और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सबसे पहली बात, STARTUP होता क्या है? ये STARTUP बेसिकली आइडिया होता है, जो एक नया आइडिया आपके दिमाग में आया। You know, idea थोड़ा नया नहीं हो तो भी चलेगा, बट अलग होना चाहिए, जो मैक्सिमम या ज्यादातर लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करे। और प्रॉब्लम जो सॉल्यूशन आप ऑफर करेंगे, that should be cost effective, that should help in a broader way, और लोगों के लाइफ को आसान बनाए। ये STARTUP कहलाता है। अब STARTUP आइडिया किसी को भी आ सकता है, कॉलेज में आ सकता है, काफी you know आप अपने लाइफ के आखिरी स्टेज में है तो वहाँ भी आ सकता है, फिफ्टीज में है तो आ सकता है, फोर्टीज में है तो आ सकता है। कई बार मजबूरी STARTUP लेके आता है, जॉब अच्छी नहीं है, परेशान हो रहे हैं, कुछ नया करना चाहते हैं। कई बार आइडिया आपको क्लिक करता रहता है, आपको समय की पहचान नहीं हो पाती, कब करें कब ना करें, तो वहाँ से भी आप, अ, आइडिया एक एकाएक अंदर से थ्रस्ट आता नहीं, अब कर देना चाहिए, तो वहाँ से भी आप STARTUP स्टार्ट कर सकते हो। मेरा पॉइंट है इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि फंड रन हो जाता है वहाँ, तब क्या करना चाहिए, एक्चुअल STARTUP मैक्सिमम क्या होते हैं उस पे आपको पहले जानना जरूरी है बिफोर एंटरिंग इनटू इट। तो ये सारी बातें मैंने पाँच पॉइंट छह पॉइंट में इसको समेटा है। तो पहला पॉइंट है कि आपका जो STARTUP है कोशिश करिए वो यूनिक हो और उसके बहुत सारे कॉम्पिटिटर ना हो। अगर वो यूनिक होगा और कॉम्पिटिटर नहीं होंगे बहुत ज़्यादा तो आपको आसान होगा। अगर उसके ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं तो आपको ये कोशिश करना होगा कि उस STARTUP को आपको एक पर्टिकुलर कुछ चेंज के साथ डेवलप करना होगा, उस चेंज के साथ ऑफर करना होगा और कोशिश करनी होगी कि कैसे अपने प्रोडक्ट को आप बाकी के प्रोडक्ट के साथ डिफरेंशिएट करें। So product differentiation is very very important, और ये केवल होना ही नहीं चाहिए, ये कन्वे भी होना चाहिए। आपको पता है कि आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, लेकिन प-, पब्लिक को पता ही नहीं है।
किसी ने KFC का मान लो डुप्लीकेट बनाया, KFC जैसा एक मॉडल डेवलप किया जिसमें चिकन के और डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज पेश कर रहे हैं, लेकिन वो जो वैरायटीज़ हैं वो लोगों तक पता ही नहीं पहुँच चल पा रही है, लोग जा ही नहीं रहे हैं, या जो एक एक करके लोग आ रहे हैं और उससे वर्ड ऑफ माउथ है उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो आपको अपने प्रोडक्ट डिफ्रेंसिएशन को बताना भी पड़ेगा, लोगों को टेस्ट कराना होगा, उसके लिए आपको ऑफर और बाकी चीज़ें आपको देनी होंगी टाइम टू टाइम। दूसरी बात, जब आप स्टार्टअप स्टार्ट करते हो तो इनिशियल टाइम में मैंने देखा है मोस्ट ऑफ द पीपल, बहुत सारे लोग बहुत जल्दी में और you know फंडिंग उठाने के चक्कर में बहुत सस्ते में अपनी वैल्यूएशन डाउन करके उनको शेयर दे देते हैं। कुछ कुछ मैं देखता हूँ 50-20 लाख में ही कंपनी का आधा शेयर दे देते हैं। मैं मानता हूँ शुरू में ज़रूरत होती है फंड की और आपके पास फंड होता नहीं है तो आप कई बार कंप्रोमाइज़ कर लेते हो, लेकिन फिर भी ये एक जो वैल्यू है जिसके लिए बेसिकली आप अपना सब कुछ दांव लगाने वाले हैं वो बहुत हैवी और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वहाँ पे मुझे लगता है कि आप अपने वैल्यू को कम से कम डाइल्यूट करें, वैल्यूएशन को कम से कम डाइल्यूट करें, वहाँ एक आपको प्रिकॉशन लेना है। और अगर संभव हो सके तो शुरू में Bootstrapping करें, मतलब खुद से खुद की जमा पूंजी लगाएँ, और जब एक लेवल पे आ जाए तो आपको वहाँ पे वैल्यूएशन के लिए जाना, मतलब फंडिंग के लिए जाना होगा और कम डाइल्यूशन में आपको ज़्यादा वैल्यूएशन मिलेगा। तीसरा पॉइंट है मेरा, यानी जो सेकंड पॉइंट था extra costs about the share distribution, ये इंपॉर्टेंट है। को फाउंडर जितने भी आप चुनते हो वहां पे भी आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आप कैसे को फाउंडर लेके आते हो, उनके साथ आप शेयरिंग कैसे करते हो अपने you know share का, अपने कंपनी के ओनरशिप का। तो दो पॉइंट तो ये रहा। तीसरा पॉइंट मेरा है कि जब भी आप को फाउंडर को इंट्रोड्यूस करो, यानी relationship between founder and co founder. कई बार जब शुरू शुरू में बिजनेस स्टार्ट होता है कि सबके अंदर एक जोश होता है, आपके को फाउंडर के अंदर भी जोश होगा, आपके अंदर भी यार कुछ करते हैं, एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। शुरू में सब कुछ ठीक चलता है, जब प्रॉब्लम सॉल्व होने लगती है या कोई क्राइसिस आने लगता है, या तो बहुत सक्सेस या बहुत क्राइसिस, दोनों के केसेस में रिफ्ट आते हैं, दिक्कतें आती हैं। और वहां पे जब सब कुछ शुरू में वर्बल रहता है, कुछ रिटर्न नहीं रहता, तो दिक्कत आती है, एग्जिट में दिक्कत आती है। कोई एक हो सकता है उसकी एनर्जी और उसकी थॉट आपके साथ पूरी तरह सिंक ना करे। शुरू में आपको लग रहा था कि यार एक सिंक कर रहा है, सब कुछ ठीक है, बट you know इतना आसान नहीं होता कोई भी स्टैब्लिश करना। आपको पता है जितने भी आ, इंडिया में लगभग लास्ट ईयर करीब 110 या ऐसे कुछ यूनिकॉर्न थे, उसमें से सिर्फ और सिर्फ 30 यूनिकॉर्न प्रॉफिटेबल थे। यानी रेस्ट ऑफ द यूनिकॉर्न जो प्रॉफिटेबल भी थे उसमें से 10-15 जेन्युइन प्रॉफिटेबल थे, बाकी मार्जिनल प्रॉफिट ले रहे थे। यानी मैक्सिमम तो 70% तो लॉस में ही होते हैं। तो लॉस में है आप, फंडिंग आपको मिल रहा है, तब तक तो रिलेशन सही होता है, बट जब क्राइसिस स्टार्ट होती है ना तो वहां पे प्रॉब्लम स्टार्ट होता है। तब आप कमियां ढूंढने लगते हैं कि व्हाट वेंट रॉन्ग, कहाँ गड़बड़ हो रही है। तो फिर आपको लगता है कि एक बंदा जो हमारा है वो उतनी मेहनत नहीं करता या वो उतना कंट्रीब्यूशन नहीं करता।
वहाँ से प्रॉब्लम शुरू होती है। तो ऐसे केसेस में जब relation between founder and co founder की बात मैं कर रहा हूँ तो सब कुछ यहाँ पर रिटर्न होना चाहिए, एग्जिट क्लॉज होना चाहिए, किसके किसके रोल क्या होंगे, किसके किसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होंगी। कई कई बार शुरू में आप उतना लंबा नहीं सोच पाते, तो आप शुरू में एक एक रूल ये भी बना लीजिए कि हर थ्री मंथ्स में, सिक्स मंथ्स में, या रूल नहीं बनाने की जरूरत भी है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हम लोग नए रूल्स ऐड या सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं अपने एग्रीमेंट में। तो इस तरह से अगर आप करते हैं, सब कुछ रिटर्न रहता है तो क्लैरिटी रहता है, क्योंकि आप साइन कर रहे होते हैं कुछ कुछ दिनों पे, तो आपको भी पता होता है कि आपके लिमिटेशंस कहाँ हैं, आपको भी पता होता है कि सामने वाले के लिमिटेशंस कहाँ हैं, कहाँ पे वो गलत जा रहा है, कहाँ पे सही जा रहा है, और यहाँ से आपका रिलेशनशिप समय तक चलता है और आप आगे भी ग्रो करते हो। जो मेरा फोर्थ पॉइंट है वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार। ये जो फोर्थ पॉइंट है वो कहता है कि क्या आप बड़ा बड़ा बनने के लिए काम कर रहे हो या बड़ा दिखने के लिए काम कर रहे हो। मैक्सिमम जो नई कंपनीज हैं वहां के फाउंडर्स इसी में फेल हो जा रहे हैं। वो बेसिकली बड़ा दिखने के लिए काम कर रहे हैं। आपको पता है फंडिंग के पैसे कई बार पेन नहीं होता अंदर से, आप खर्च किए जा रहे हो, अपनी सारे जो कंपनी के काम है वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वैल्यूएशन बढ़ाने में लगा रहे हो, रियल प्रॉफिट की तरफ नहीं जा रहे हो, प्रॉफिटेबल BUSINESS नहीं बना रहे हो, वैल्यूएशन बना रहे हो, अननेसेसरी कस्टमर एक्वायर कर रहे हो, unnecessary you know inorganic grow कर रहे हो चीज़ों को, और जिससे कि आपको आपकी फाइल मजबूत हो जाए, आपका प्रेजेंटेशन बेटर हो जाए। आप अननेसेसरी इतनी हायरिंग कर रहे हो, सिर्फ आई टीज आई एम्स को भर रहे हो सिर्फ दिखाने के लिए कि आपका वैल्यूएशन बढ़े, सो दैट नेक्स्ट राउंड की फंडिंग आपको मिले। बट अल्टीमेटली कंपनी का या जो आप स्टार्टअप किए उसका एम फंडिंग बढ़ाना नहीं है, उसका एम है वैल्यू बढ़ाना। वैल्यू बनाओगे तो वैल्यूएशन अपने आप बढ़ेगी। सो, मेरा मानना है कि यहाँ पे आप लोग को काम करना होगा वैल्यू बढ़ाने के लिए, ना कि वैल्यूएशन बढ़ाने के लिए, बिकॉज वैल्यूएशन तो बाई प्रोडक्ट है, अपने आप पीछे पीछे आएगा। सो, ये बहुत क्लियर आपके आपके और आपके टीम और आपके को फाउंडर के बीच में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, हमें वैल्यू बढ़ाना है कंपनी का। और पांचवा जो पॉइंट है, आपको बहुत क्लियर कट समझना होगा कि जब आप स्टार्टअप कर रहे हो ना, तो यानी startup versus job versus business, आपको बहुत क्लियर कट इसके डेफिनेशंस होने चाहिए। आपने पेरेंट के गले पे बैठ गए हो, दुकान पे बैठ गए हो, तो वो BUSINESS है। चाय की दुकान खोल ली, परचून की दुकान खोल ली, एक, एक राशन की दुकान खोल ली, एक सिंपल जनरल स्टोर खोल लिया, केमिस्ट की शॉप खोल ली, ये सब BUSINESS है, दुकान है, स्टार्टअप नहीं है। स्टार्टअप में जब आप आते हो ना, तो आपको पूरा ब्लड एंड स्वेट लगाना पड़ता है, एटीन एटीन आवर्स काम करना पड़ता है, बारह तेरह घंटे तो नॉर्मल होते हैं। आपको कई बार अपनी लाइफ को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, फैमिली लाइफ को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो फाउंडर्स की लाइफ, personal लाइफ ना काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाती है। कई बुक्स भी आई हैं इस पे, जहाँ पे यू नो फैमिली कहती है यार तू वही देख, तलाक तक हो जाते हैं। तो ऐसे केसेस में आपको बहुत बैलेंस तरीके से और पहले ये सोचना होगा कि आपका ये जो आने वाला पीरियड है दो तीन साल, वो बहुत टफ होने वाला है। आपकी personal सेविंग जा सकती है, आपके personal एफडी जा सकते हैं, घर वालों की सेविंग जा सकती है, और अल्टीमेटली जितना भी मार्केट ड्यू होगा वो आपके सर पे आने वाला है, क्योंकि you will be the face. तो ये जो एडवर्स सर्कमस्टेंसेस है ये भी आपको सोचना पड़ेगा बिफोर मूविंग अहेड, क्योंकि यहाँ से कई कई बार कई कई बार क्या मोस्ट ऑफ द टाइम जितने भी स्टार्टअप है उसमें सेवेंटी एटी परसेंट तो फ्लॉप ही हो रहे हैं, सक्सेस रेट बहुत कम है। तो एग्जिट क्या होगा, कहाँ पे थ्रेशोल्ड आपको बनाना है, कहाँ पे आपको क्लोज कर देना है चीज़ों को। थोड़ा निगेटिव होता है सोचना शुरू में ही ये चीज़, बट ये क्लैरिटी अपने माइंड में, अपने राइटअप में, अपने एग्रीमेंट में होना बहुत ज़रूरी है कि वेयर टू स्टॉप, लक्ष्मण रेखा कहाँ है। अगर वो नहीं क्लियर होगा तो आपके लिए ये चीज़ें मुश्किल होने वाली हैं। So it was all about startup. Thank you very very much. Bye bye, take care and thanks for watching.